Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग मानव रुधिर यानी Human Blood से संबंधित तीस ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम से railway, NTPC, group D, SSC, police exam और सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, रक्त निम्नलिखित में से किस प्रकार का ऊतक है? तो देखिए, रक्त जो है ये एक तरल संयोजी ऊतक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये तो एग्जाम में पूछा जाए कि रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो देखिए रक्त का पीएच मान ये सेवन पॉइंट फोर जो है ये रक्त का पीएच मान होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, मानव शरीर में कुल रक्त आयतन का प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? तो देखिए, मानव शरीर में कुल रक्त आयतन का प्लाज्मा का जो प्रतिशत होता है वो होता है पचपन प्रतिशत, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री है, सामान्य मनुष्य का रक्तचाप निम्नलिखित में से कितना होता है? तो देखिए, सामान्य मनुष्य का जो रक्तचाप होता है वो होता है एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन है, एक वयस्क पुरुष में आरबीसी की सामान्य संख्या निम्नलिखित में से कितनी होती है? तो देखिए, एक वयस्क पुरुष में आरबीसी जी आरबीसी की जो सामान्य संख्या होती है वो होती है पचपन से पचास लाख जो है ये पुरुषों में होती है, और महिलाओं में ये पैंतालीस से पचास लाख होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? तो देखिए, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया जो है ये कहलाती है डायलिसिस। क्या कहलाती है? डायलिसिस कहलाती है। और ये तो एग्जाम में पूछा जाए कि खून की शुद्ध खून का शुद्धिकरण ये कहाँ पर होता है, तो देखिए खून का शुद्धिकरण ये किडनी में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा छठा नंबर क्वेश्चन है, मानव रक्त प्लाज्मा में प्रायः पानी की प्रतिशत मात्रा में कितनी भिन्नता होती है? तो देखिए, मानव रक्त प्लाज्मा में प्रायः पानी की प्रतिशत मात्रा में ये इक्यानवे प्रतिशत से बानवे प्रतिशत होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाएं यानी आरबीसी का निर्माण निम्नलिखित में से कहाँ पर होता है? तो देखिए, आरबीसी का निर्माण जो है ये होता है लाल अस्थि मज्जा में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा आठवां नंबर क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं का औसत जीवन काल लगभग कितने दिनों का होता है? तो देखिए लाल रक्त कोशिकाओं का औसत जीवन काल जो है ये होता है सौ से एक सौ बीस दिनों का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और ये तो एग्जाम में पूछा जाए कि डब्ल्यू बी सी का जीवन काल कितने दिनों का होता है, तो देखिए डब्ल्यू बी सी का जीवन काल ये एक से चार दिनों का होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं पर जो है आर जो है बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन है, किशोरावस्था में मनुष्य का सामान्य रक्तदाब निम्नलिखित में से कितना होता है? तो देखिए किशोरावस्था में मनुष्य का जो सामान्य रक्तदाब होता है वो होता है एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन है मानव शरीर के विभिन्न अंगों में ऑक्सीजन को पहुंचाने का कार्य होता है? तो बताइए ऑक्सीजन को पहुंचाने का कार्य निम्नलिखित में से किसका होता है? तो देखिए ये होता है आरबीसी का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा बारहवां नंबर क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन निम्नलिखित में से किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो देखिए हीमोग्लोबिन जो है ये आरबीसी का महत्वपूर्ण घटक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये तो एग्जाम में पूछा जाए कि हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है, तो देखिए हीमोग्लोबिन में ये लोहा धातु पाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, पुरानी तथा नष्ट प्राय लाल रक्त कणिकाएं निम्नलिखित में से कहाँ पर नष्ट हो जाती है? तो देखिए लाल रक्त कोशिकाएं जो है ये पलिहा में नष्ट हो जाती है, ठीक है। तो, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन निम्नलिखित में से क्या होता है? तो देखिए हीमोग्लोबिन जो है ये एक प्रोटीन होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये तो एग्जाम में पूछा जाए कि रक्त का लाल रंग जो है ये किसके कारण होता है, तो देखिए रक्त का जो लाल रंग होता है वो होता है हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, पट्टिकाणु यानी प्लेटलेट्स का दूसरा नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए पट्टिकाणु यानी प्लेटलेट्स का दूसरा नाम जो है ये है थ्रोम्बोसाइट। क्या है? थ्रोम्बोसाइट है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्यूमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए रक्त स्राव को रोकने के लिए ये आमतौर पर पोटास एलम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, रक्त धारा में ऑक्सीजन ले जाने वाला प्रोटीन निम्नलिखित में से कौन होता है? तो देखिए रक्त धारा में ऑक्सीजन ले जाने वाला जो प्रोटीन होता है वो होता है हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा एटी नंबर क्वेश्चन है, एड्स के विषाणु निम्नलिखित में से किसे नष्ट कर देते हैं? तो देखिए एड्स के विषाणु जो है ये लिम्फोसाइट को नष्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और एड्स जो है ये विषाणु यानी वायरस के संक्रमण के कारण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंधुता निम्नलिखित में से किसके लिए होती है? तो देखिए हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंधुता जो है ये होती है कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा बीसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन है मनुष्य में श्वसन रंजक है? तो बताइए मनुष्य में श्वसन रंजक निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए ये है हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो देखिए आरबीसी का कब्रिस्तान ये पलिहा को कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये एग्जाम में पूछा जाए कि आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है, तो देखिए आरबीसी का निर्माण ये अस्थि मज्जा में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा बाईसवां नंबर क्वेश्चन है, रक्त में श्वेत कणों का मुख्य प्रयोजन निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए रक्त में श्वेत कणों का जो मुख्य प्रयोजन है वो है संक्रमण से संघर्ष करना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा तेईसवां नंबर क्वेश्चन है, जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? तो देखिए प्रतिक्रिया जो है ये डब्ल्यू बी सी प्रारंभ करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा चौबीसवां नंबर क्वेश्चन है, रक्त का जमाव निम्नलिखित में से किस प्रोटीन के द्वारा होता है? तो देखिए रक्त का जमाव जो है ये होता है फाइब्रिनेज फाइब्रिनोजन प्रोटीन के द्वारा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और यदि एग्जाम में पूछा जाए कि रक्त को थक्का बनाने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक होता है, तो देखिए रक्त को थक्का बनाने के लिए ये विटामिन के जो है आवश्यक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन है, रोग प्रतिकारकों को उत्पन्न करने वाला सेल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए रोग प्रतिकारकों को उत्पन्न करने वाला सेल जो है ये है लिम्फोसाइट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा छब्बीसवां नंबर क्वेश्चन है, रक्त में किसकी उपस्थिति में रुधिर वाहिनियों में रक्त असंचित नहीं होता है? तो देखिए ये है हिप हिपैरिन की उपस्थिति में जो है रक्त वाहिनियों में रक्त जो है असंचित नहीं होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन है, रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडीज का निर्माण होता है? तो देखिए रुधिर के प्लाज्मा में ये लिम्फोसाइट के द्वारा जो है एंटीबॉडीज का निर्माण होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम है रक्त को थक्का बनाने के लिए आवश्यक होता है? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो जो है आपके यहाँ पे मिलते रहेंगे। आप बस वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटे का निशान है उसे भी एक्टिवेट कर दें, ठीक है। Thanks for watching.